Hi guys this is YouTube channel market mover और यहाँ पे मिलते हैं आपको क्वालिटी वाले स्टॉक्स की डिटेल। तो मैंने पिछला वीडियो जो अपलोड किया था वो लगभग सिक्स थाउज़ेंड के आसपास में आपका इन्वेस्टमेंट बैठ रहा था, जिसके वजह से काफ़ी छोटे छोटे जो इन्वेस्टर्स हैं जिनके पास सिक्स थाउज़ेंड की एसआईपी करने की जगह नहीं है क्योंकि उनके जो मंथली इनकम है बहुत कम है। तो उन्होंने हमें रिक्वेस्ट किया कि पंद्रह सौ रुपये के आसपास में एक पोर्टफोलियो या फिर बंच ऑफ़ स्टॉक्स का लिस्ट तैयार कीजिए और हमें बताइए कि इन सभी स्टॉक्स पे अगले दस साल, बीस साल तक अगर मैं बनता हूँ तो क्या होता। तो इसी सीरीज़ को मैंने कंटिन्यू रखा और आज मैं छः स्टॉक आपके पास प्रेजेंट करूँगा। छः स्टॉक में काफ़ी पोटेंशियल है कि आगे आने वाले टाइम में आपका ये इन्वेस्टमेंट कहाँ तक पहुँच सकता। पूरी वीडियो को देखिएगा, इंक्लूडिंग आपको बहुत प्रॉफिट होने वाला। आईटीसी लिमिटेड पहला स्टॉक है। आईटीसी के बारे सबको पता, दिग्गज company, diversified business model, presence in FMCG, hotels, packaging, paper bonds और एग्री प्रोडक्ट्स। देखिए पेपर्स बॉन्ड्स, पेपर्स की आ, बात की जाए तो देखिए क्लासमेट की कॉपीज़ जो आप यूज करते हैं घरों में या फिर आपके बच्चे यूज करते हैं, ये आईटीसी का है। आ, बहुत सारे स्नैक्स हैं, बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं जो हम लोग एफएमसीजी प्रोडक्ट्स कहते हैं, खाने पीने की सामान है। ये कंपनी है, होटल सेक्टर पे है, पैकेजिंग पे है, एग्री प्रोडक्ट्स है। कंपनी की मार्केट कैप से आपको पता चलेगा कंपनी दो लाख करोड़ से भी ज़्यादा मार्केट कैप रखती है और कंपनी पे अपसाइड अभी जो एवरेज ब्रोकर्स है वो दो सौ अट्ठासी रुपये का अपसाइड यहाँ से देख रहे हैं। देखिए कंपनी काफ़ी बेहतरीन है, वॉल्यूम्स की कोई कमी नहीं है स्टॉक पे। मैं आपको शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की बात करूँगा, शेयर होल्डिंग्स आप देखिएगा, आपको समझ में आएगा सारी चीज़ें। तो यहाँ पे देखिए आपको नज़र आएगी सारी चीज़ें। यहाँ पे लगभग लगभग F I S, mutual funds और अदर इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स यहाँ पे पैसा लगा के बैठे हुए हैं। पब्लिक बयालीस परसेंट की हिस्सेदारी करती है, प्रमोटर्स बोल के यहाँ पे कुछ नहीं है। तो आ, और ये बहुत दिनों से रन कर रही है, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ऐसा नहीं है कि प्रमोटर्स की होल्डिंग नहीं है तो कंपनी क्या हो जाएगी। आज ये बहुत पुरानी कंपनी है आईटीसी और इस कंपनी पे आप एक बिट लगाने के लिए देख सकते हैं, काफ़ी बेहतरीन डिविडेंड भी देती है कंपनी। मैं इनका डिविडेंड लिस्ट भी आपके पास प्रेजेंट करूंगा। देखिए पाँच रुपये छः रुपये का डिविडेंड हर साल दे रही है, आठ रुपये तक डिविडेंड पे किया है इन्होंने 2016 पे। और अभी थोड़ी सी जो बंदी चल रही है, लॉकडाउन चल रहा है, जिसके वजह से इनका बिजनेस थोड़ा सा मार खा सकता। तो आने वाले टाइम में आपको और नीचे के भाव पे मिल सकता है, इसीलिए S I P, S I P is the best अभी के करंट सिचुएशन पे, मार्केट की करंट सिचुएशन और आने वाले छः महीने तक दोस्तों याद रखिएगा इस चीज़ को, छः महीने साल भर तक आपको एसआईपी करना चाहिए स्टॉक मार्केट पे। अगर आप एसआईपी नहीं करते हैं, आ, वीडियो के स्टार्टिंग पे ही सारी चीज़ें कहना काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। तो आप लमसम अमाउंट इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, अगर आपके पास है एक लाख, अगर आपके पास है दस लाख, तो ट्वेंटी फाइव परसेंट पैसा लमसम इन्वेस्टमेंट के लिए जो एक बार में पैसा लगाना चाहते हैं, ट्वेंटी फाइव पैसा आप अपने कैपिटल को चार भागों में डिवाइड कीजिए और चार भागों में डिवाइड करने के बाद मार्केट पे आइए, पच्चीस परसेंट का पैसा लगाइए, बैठे रहें, करेक्शन हुआ फिर पच्चीस परसेंट लगाइए, फिर बैठे रहें। इसी तरह से चार फेजों पे पैसा लगाइएगा। ये लमसम में भी आपका काम देगा ये स्टॉक की लिस्ट, और इससे भी बेहतरीन लिस्ट मैं तैयार करूंगा। एक्चुअली में पंद्रह सौ रुपये की बात है, जिसके वजह से स्टॉक को थोड़ा सा सिलेक्शन करने में दिक्कतें आई। चलिए देखता हूँ नेक्स्ट स्टॉक। देखिए नेक्स्ट स्टॉक है H D F C bank का। H D F C bank के बारे में कुछ बहुत ज़्यादा डिटेल्स कहने की ज़रूरत नहीं है। प्राइवेट सेक्टर की लीडिंग बैंक है, काफ़ी अच्छा ग्रोथ है बैंक का, और आप और हम भरोसा करें या ना करें, ये भरोसेमंद स्टॉक है, डिफेंसिव स्टॉक है। मैं तो कहता हूँ स्टॉक मार्केट का एफडी है, जैसा बैंक पे आप पैसा सेफ सोचते हैं, यहाँ पे स्टॉक मार्केट पे H D F C limited पे आप सेफ सोच सकते हैं। ऐसे तो गारंटी शब्द का इस्तेमाल करना स्टॉक मार्केट में काफ़ी बड़ा बेवकूफ़ी होगी हमारे लिए और, और बाकी सारे लोगों के लिए। पाँच लाख करोड़ से भी ज़्यादा मार्केट कैप वाली कंपनी और स्टॉक पे आप ना भरोसा करें, बट एफ I I तो भाई दबा के पैसा इस पे लगा रहे हैं और भरोसा कर रहे हैं। म्यूचुअल फंड्स पंद्रह परसेंट और चालीस परसेंट के आसपास में एफ I I इस पे पैसा लगा के रखे और हमारे जैसे रिटेल इन्वेस्टर सिर्फ पंद्रह पंद्रह परसेंट इन्वेस्टमेंट करके बैठे हुए हैं। तो next stock H D F C bank, बिना कुछ कहे बिना कुछ सुने स्टॉक पे आराम से एस I P mode पे पैसा लगाइए। सिर्फ एक ही स्टॉक पे अगर पैसा लगाते हैं वन थाउजेंड का तो भी चलेगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक को। देखिए स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं नेक्स्ट स्टॉक है वीडीएल का, वेदांता लिमिटेड। वेदांता लिमिटेड एक मल्टीनेशनल कंपनी के तौर पे आप इसे जान सकते हैं। Engaged in exploration, production and sales of aluminium, iron और copper, commercial powers and oil and gas. ठीक है, कंपनी का एसेट अगर देखा जाए तो दो लाख करोड़ से भी ज़्यादा एसेट्स है कंपनी का, और मार्केट कैप तीस हज़ार करोड़ के आसपास में, तीस हज़ार करोड़ के आसपास में आप देख पा रहे होंगे। बट एसेट दो लाख करोड़ की है, कंपनी थोड़ी सी डेट में है, छियालीस हज़ार पाँच सौ इकसठ करोड़ की डेट है कंपनी की। बट एसेट के अकॉर्डिंग देखा जाए तो debt to equity ratio zero point four six percent, sorry zero point seven zero percent के आसपास में डेट है इनका। लेकिन लास्ट क्वार्टर मार्च क्वार्टर 2020 का इनका छियासठ हज़ार करोड़ का डेट था, वो डेट इन्होंने सितंबर 2019 के क्वार्टर में छियालीस हज़ार करोड़ किया है। और दिसंबर और अगर मार्च क्वार्टर 2020 का बात किया जाए तो डेटा नहीं है, हो सकता है डेट थोड़ा सा बढ़े क्योंकि कंपनीज़ की बहुत हालत ख़राब है, चाहे वो स्टील मेकर हो, आयरन हो और वगैरह जितने भी माइनिंग्स कंपनियां हैं। टाटा स्टील का बैंड बजा हुआ। एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा, वेदांता लिमिटेड को सिलेक्ट करने की वजह है, ये एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है कोक की, ठीक है, और ये enter into the joint venture with a Kembla coal coal, ठीक है। और ये कहाँ की कंपनी है? ये ऑस्ट्रेलिया की कंपनी है और ऑस्ट्रेलिया पे भी माइनिंग इसका चलता है, ये आपको जानकारी रखनी चाहिए। काफ़ी दिग्गज स्टॉक है, काफ़ी दिग्गज कंपनी है, स्टॉक रहे या ना रहे। इस स्टॉक को देख सकते हैं एसआईपी पे, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि इसमें गिरावट आएगी, आपका जो एवरेज है वो होता जाएगा, होता जाएगा, होता जाएगा और स्टॉक्स काफ़ी आगे तक जाने का दमसम रखता है। ऐसे स्टॉक्स अस्सी रुपये के लेवल पे मिल रहा है, बहुत अच्छी बात है। स्टॉक का पाँच सौ रुपये का हाई है लाइफ टाइम, आप देख लीजिए निफ्टी फिफ्टी का स्टॉक है ये, और क्या कहूँ। चलिए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक को। मैंने वीडीएल का शेयर पैटर्न्स आपको नहीं दिखाया, आप देख लीजिए वीडीएल का शेयर पैटर्न्स 50 परसेंट प्रमोटर्स के पास है। म्यूचुअल फंड एफआईआईज देखिए कितना बेहतरीन आपको ग्राफ नजर आएगा, 15 परसेंट एफ आई आईज और म्यूचुअल फंड दस पर ग्यारह परसेंट। तो आपको जो मैं स्टॉक बता रहा हूँ सभी म्यूचुअल फंड्स की अच्छी होल्डिंग और एफ आई आईज की होल्डिंग होल्डिंग्स जो अच्छी क्वालि अच्छी होल्डिंग्स है वही स्टॉक मैं आपके पास प्रेजेंट कर रहा हूँ। मार्च 2000 क्वार्टर में ग्रैब किया एफ I eyes ने, एफ पी आईज ने इस स्टॉक को 12 से सीधे पाँच सौ निन्यानवे एफ I eyes इस पर घुस चुके हैं। और आपको क्या दिखाऊं, चलिए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक को। देखिए नेक्स्ट स्टॉक है विप्रो। विप्रो लिमिटेड एक IT sector की कंपनी, दिग्गज कंपनी। इसकी डिटेल्स आपको क्या मुहैया करवाऊं, इसने लाखों लोगों को, बहुत सारे लोगों को लखपति तो छोड़ दीजिए, करोड़पति बना के छोड़ दिया इस स्टॉक ने। एक लाख करोड़ से भी ज़्यादा की मार्केट का बहुत वीडियोज़ हैं इसके रिगार्डिंग, मैं इस पे चर्चा नहीं करूंगा। F I I mutual fund सभी इस पे पैसा लगा के रखे हैं। और आप फिर से देखिए मार्च क्वार्टर में हमारा स्टॉक मार्केट गिरता है और एफ I I इस पे माल उठाते हैं, म्यूचुअल फंड्स इस पे माल उठाते हैं। और आप और हम क्या खोजेंगे, दो रुपये के, तीन रुपये के चुनिंदा स्टॉक्स। डेफिनेटली इस पर पैसा लगाना चाहिए, मैं अपनी सारी वीडियोस पे कहता हूँ, मैं खुद वीडियो अपलोड करता हूँ, बट ऐसे स्टॉक को भी देखना चाहिए इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए। मैं इनका कारपोरेट एक्शन दिखाना चाहूँगा। कारपोरेट एक्शन में बोनस सबसे पहले देखिए कि कंपनी ने कितने बार बोनस दिया, ठीक है। यहाँ पे और भी नीचे डिप में आपको मिलेगा, मैं पांच बोनस आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूँ। 2004 में बोनस दी, 5 में दी, 2010 में, 17 में, 19 में बोनस देती है डिविडेंड के जैसा। नीचे और भी होगा, फर्दर यहाँ पे डिटेल्स नहीं दिख रहा। बहत्तर परसेंट लोग इस पे माल खरीदने के लिए कह रहे हैं, तो आप इसे देख सकते हैं। 30 से 35 परसेंट का सी ए जी आर के साथ ये स्टॉक रिटर्न देता है हर साल। इस साल थोड़ा सा धीमा परफॉर्मेंस है because stock market का एक अलग ही मूड दिख रहा है, हो सकता है स्टॉक मार्केट और भी नीचे आपको दिखाए। चलिए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक। देखिए जो अगला स्टॉक है वो इंश्योरेंस कंपनी है, new the new India insurance company हाल ही की लिस्टिंग है। 2019 के मई में ये स्टॉक लिस्टिंग हुई है स्टॉक मार्केट पे, बट कंपनी बहुत पुरानी है, कंपनी डेट फ्री है और ये नॉन लाइफ इंश्योरेंस पे काम करती है। तो नॉन लाइफ इंश्योरेंस कौन से इंश्योरेंस होती है, जैसे हम लोग गाड़ियों का इंश्योरेंस करते हैं, जैसे अभी हम लोग आ, कुछ प्रोडक्ट्स का इंश्योरेंस करते हैं, एग्री प्रोडक्ट इंश्योरेंस होती है। तो बेसिकली ये ऑटोमोबाइल सेक्टर की इंश्योरेंस है, नॉन लाइफ इंश्योरेंस पे कामकाज करती है। बेस्ट फंडामेंटल्स है। सबसे अच्छी बात है since from the two thousand fifteen it's a debt free company. 2015 से ये पूरी तरीके से डेट फ्री कंपनी अभी तक है टिल then, ठीक है। तो इस स्टॉक को देख सकते हैं, ये स्टॉक भी आपको एक अच्छा खासा प्रॉफिट दे सकता है आगे आने वाले टाइम में। चलिए मैं अब आपको दिखाता हूँ ऑन एन एवरेज ये एक पूरा बंच पंद्रह सौ रुपये का एक बंच होता है स्टॉक का, अगर आप इस पे एसआईपी करते हैं तो आपको क्या मिल सकता है। देखिए मैं फिर वही फाइव पैसा डॉट कॉम का एस I P calculator पे आया हूँ और एस I P calculator में मैं आपको दिखाऊंगा कि आप इसमें अगर पंद्रह सौ रुपये का इन्वेस्टमेंट करके अगले, तो ये आप देख पा रहे होंगे कि पंद्रह सौ रुपये का इन्वेस्टमेंट अगले 20 सालों के लिए तेईस परसेंट, ओनली तेईस परसेंट के सी ए जी आर के साथ, जो कि आ, बिल्कुल भी पॉसिबल है स्टॉक मार्केट से निकालना। तेईस परसेंट के सी ए जी आर के साथ अगर आपको ये रिटर्न देती है तो आपका पैसा होता है लगभग पचास लाख रुपए के आसपास में। जी हाँ, पंद्रह सौ रुपये का इन्वेस्टमेंट आगे आने वाले पंद्रह से बीस सालों के लिए, और ये आपको रिटर्न्स दे सकता है एक्सपेक्टेड अमाउंट चौवन हज़ार दो सौ, चौवन लाख इक्कीस हज़ार सात सौ सड़सठ रुपये। और खुदा ना खास्ता अगर स्टॉक मार्केट पे पोजीशन आया तो सभी स्टॉक्स चलेंगे, डेफिनेटली सारे फंडामेंटली स्ट्रांग है। और अगर इस, इन सभी स्टॉक्स ने अगर 30 से भी ऊपर अगर आपको सी ए जी आर दे दिया तो आपका पैसा कितना होगा आप खुद ही कैलकुलेट कीजिएगा, देखते रहिएगा। एक करोड़ अड़सठ लाख रुपए के आसपास में आपका पैसा बन जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। तो ये कैलकुलेशन है और ये कैलकुलेशन अगर फिट बैठता आपका पैसा डेफिनेटली बनेगा। स्टॉक्स की बंच काफ़ी अच्छी है, एक बार देखिए स्टॉक्स को पंद्रह सौ रुपये के आसपास में इन्वेस्टमेंट बैठ रहा हर महीने। अगर इन सभी का एक एक स्टॉक्स अगर आप बाइंग करते हैं तो पंद्रह सौ रुपये का ऑन एन एवरेज आपका इन्वेस्टमेंट होता है। जो म्यूचुअल फंड्स पे आप पैसा लगाते हैं, म्यूचुअल फंड्स पे एसआईपी करते हैं, इनडायरेक्टली म्यूचुअल फंड्स भी कंपनियों का बंच बनाती है, कंपनियों का पोर्टफोलियो बनाती है और उसके बाद आपके पैसे को उन्हीं कंपनीज पे इनडायरेक्टली इन्वेस्टमेंट करती है। आपका पैसा, उनका मैनेजमेंट, बीच में आपको प्रॉफिट कम होता है। अगर आप स्टॉक मार्केट से हैं आपको इन्वेस्टमेंट करना है, करते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छी बात है कि आप इनडायरेक्टली नहीं डायरेक्टली मार्केट में आ रहे हैं और रिस्क फैक्टर को लेते हुए प्रॉफिट भी बहुत ज़्यादा बना रहे हैं। तो आप देखना, आपने देखा कि किस हिसाब से आपके पंद्रह सौ रुपये एक करोड़ अड़सठ लाख में बदल गए और आपको पता भी नहीं चला। ऐसा ही होगा अगर रिटर्न्स आपको तेईस परसेंट की जगह तीस परसेंट का मिल गया तो। दोस्तों वीडियोस लंबा होता बट कौन आ, मैं इतना तो मुझे लगता है कि वीडियोस में इतनी इन्फॉर्मेशन रहती है और जो सारी चीज़ों को दिखाने में टाइम लग जाता है, इसीलिए थोड़ा सा मैनेज कीजिएगा। वीडियोज़ और भी आएंगे, स्टॉक की लिस्ट इससे भी बेहतरीन आएगी और आप इन लिस्ट में से स्टॉक्स को उठा के लमसम कर सकते हैं, एसआईपी कर सकते हैं। जिनको एसआईपी नहीं है करना है वो एसआईपी ना करे, आप लमसम कीजिए। That means एक बार में इन्वेस्टमेंट किया छोड़ दिया, फिर पैसे आए, फिर इन्वेस्टमेंट किया छोड़ दिया अगले 20 सालों के लिए। तो चलिए इस वीडियो पे इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे एक नए पोर्टफोलियो के साथ, एक नए बंच ऑफ स्टॉक के साथ। और तब तक के लिए देखते रहे हमारे चैनल, विजिट करते रहे, वीडियोस देखते रहे। मिलता हूँ नेक्स्ट स्टॉक के साथ। Thank you.